इस हफ्ते मैं आपसे बातचीत करना चाहूंगी, आप अपने जीवन में आनंद उठा सकते हैं इस बारे में। इसका मतलब ये नहीं कि बदलाव करते रहना है, हमेशा छुट्टियां लेनी है, हमेशा वही करना है जो अपना दिल करता हो। मैं कहना चाहूंगी जीवन सही आनंद उठाना, खुशियां लूटना। जब मैंने निश्चित किया कि इस हफ्ते मैं ये सीरीज बनाऊंगी, मैंने पहले यही तय किया, मन बना लिया। मैंने जरा पीछे देखा ये जानने के लिए कि पांच साल पहले मैंने यही क्या सिखाया था। और ताज्जुब की बात यह है कि मैंने ईसाई मनुष्य के आनंद के रहस्य पर सीख दी थी। मैंने सोचा कि ये जो लोग हैं उन्हें खुश रहने के लिए मदद की जरूरत है। तो <laughs> दुनिया में हम आज जी रहे हैं, मुझे लगता है हमें थोड़ी सी मदद की जरूरत है याद दिलाने की, आगे चलने के साथ ही जिंदगी का आनंद उठाने की। तुम्हें ऐसा लगता है क्योंकि बाहर आनंद बेकार करने वाले बहुत सारे हैं, वो हर जगह फैले हैं, वो अलग अलग तौर तरीके के साथ आते हैं, क्योंकि शैतान इन सब के लिए होता है कार्य करने के लिए। क्योंकि एक चीज शैतान आपको करने नहीं देता था वो है खुश रहना, क्योंकि आनंद ही अपनी ताकत है और आनंद एक शस्त्र है। ये शस्त्र है दुश्मन के खिलाफ। बाइबल कहती है कि परमेश्वर स्वर्ग में बैठकर दुश्मन को हंसता है। मेरा विश्वास है कि अपना आनंद एक शस्त्र है। क्या परमेश्वर वाकई चाहता है हम जीवन का आनंद उठाएं? आज मैं आपसे बातें करना चाहूंगी, मैं संदेश को कहूंगी खुद को खुश रहने की अनुमति देना। अब मुझे ये मालूम नहीं कि इन से क्या होता है, शायद तुम में से किसी को ये सच्चाई वाकई मालूम नहीं होगी। आप शायद उन थोड़े लोगों में से होंगे जो सुबह के साथ उठते हैं और काम में ज़्यादा व्यस्त न हो और फिक्र नहीं यदि कोई दोष लगाए या कुछ और, और वो हमेशा किसी को छुड़ाने में और किसी को अटकाने के चक्कर में रहते हैं और ऐसा या वैसा। यदि वो कुछ काम न करते हों, किसी चीज़ को पूरा ना करते हों, उत्पन्न न करते हो, तो उन्हें सही महसूस न होगा। उन्हें लगता है कि जो ज़रूरतें हैं उनको कुछ न कुछ करते रहना चाहिए। और मैं ऐसे घर में पली बड़ी जिसमें आनंद की कोई अहमियत न थी, वो कभी होता ही नहीं था, वहाँ डर ही डर होता था। मुझे याद है कि ज़ोर से हंसने की वजह से एक बार मैं परेशानी में फंस गई थी। पिताजी को आ, यदि उनको हंसी नहीं सुननी होती तो कोई नहीं हंसता, और मैं भी, मैं तो कभी बच्ची के समान थी शोषण की वजह से। बचपन में ही पिताजी के द्वारा शोषण होने की वजह से और हिंसा और गुस्सा, इन्हीं जैसी और भी चीज़ें होती थी जिन्हें आप वो अकार्यक्षम मकाम कहते हैं जिसके लिए हमारे पास शब्द नहीं थे, पर विश्वास करना वो अकार्यक्षम थे जिसका वर्णन सही शब्दों में नहीं कर सकती। मैं विश्वास करती हूँ कि हर प्रौढ़ व्यक्ति के साथ एक सुहड़ बालक होना चाहिए उनके अंदर।
मुझे बच्चे बनने रहने का मौका नहीं मिला। मैं कभी बच्ची थी ये मुझे याद ही नहीं है, मुझे बिल्कुल भी याद नहीं है कि मुझ पर कोई बोझ न था, जिम्मेदारी या किसी के प्रति जिम्मेदारी या परेशानी नहीं थी। और जब तुम्हें वो नहीं मिलता और तुम में से हर एक से वो छीना गया, ऐसा नहीं, मगर आप में से बहुत लोग, शायद आप में से कितने लोग कह सकते हैं कि वाकई आपको कभी मौका नहीं मिला जो अतीत सब कुछ भूल के जैसा है वैसे ही जी लें, एक अच्छे सुहड़ बालक की तरह। ठीक है, अब देखिए ये सब लोग हैं, यदि आप उनमें से नहीं हो, यदि आप उनमें से एक हैं जिनकी परवरिश सही ढंग से हुई, सही तरीके से मकान में हुई, ये पूरी संभावना है कि आपका किसी के साथ रिश्ता बना हो जिसकी परवरिश सही न हुई हो, इसकी आपको मदद हो सकती है, उनको समझने में और प्रार्थना करने में मदद कर सकते हैं यदि तुम्हारी परवरिश बढ़िया की गई हो। जिस दुनिया में हम आज रहते हैं उसमें यही हमने निश्चय किया है कि हमारे जीवन में हम आनंदित रहेंगे, तो हम बहुत कुछ खो रहे हैं। और मेरा विश्वास है कि जीवन में खुश रहना मतलब निश्चय करना है। मेरा विश्वास है परमेश्वर ने हमें सबसे महान तोहफा दिया है, हम ऐसे हर एक को, वो है चुनाव करने का पात्रता। हम बातें करते हैं जो उपहार परमेश्वर हमें देता है और वो हमें पात्रता देता है। और कोई गाता है, कोई खेल कूद में निपुण होता है, मैं बोलने में अच्छी हूँ, मैं अच्छा बोल सकती हूँ। अलग अलग लोग अलग अलग प्रकार की चीज़ों में माहिर होते हैं जो कि परमेश्वर ने हमें भेंट दी होती है। मगर ये भेंट, सबसे बड़ी भेंट जो परमेश्वर ने हमें दी है वो है चुनाव करने की स्वतंत्रता। क्योंकि परवाह नहीं हमारे पास किस प्रकार का हुनर है, यदि आपके पास सही काम करने का चुनाव नहीं है उसके द्वारा, तो आप उसमें अधिक नहीं कर सकते, ना ही उसका उपयोग आपके लिए आशीष बन सकता है या अन्य किसी के लिए। मैंने सोचा नहीं कि हम समझ रहे हैं या नहीं कि योग्य चुनाव के आज़ादी से हमें क्या हक और क्या अधिकार मिलते हैं। और आज मैं आपको कहना चाहूंगी कि आप चुन सकते हैं जीवन का उपयोग लेना। तुम्हें किसी और की जरूरत नहीं है, आप आपका जीवन खुश रहना चुन सकते हैं। अब वो बात है कि आप में से कोई सोच सकता है कि अभी मेरी सभी संवेदनाएं सही कार्यशील नहीं है, क्योंकि आप सोच नहीं सकती मेरा जीवन कैसा है। यदि मेरी जगह आप होती, आप कभी खुशी के बारे में नहीं सोचती। मुझे आपसे असहमत होना पड़ेगा, क्योंकि बाइबल कहती है कि आनंद आपके जीवन की ताकत है। और प्रेरित पौलुस जब जेल के कमरे में खड़ा था, यदि आपने सही अभ्यास किया हो तो आपको पता होगा जिस जगह पे वो था पूरे शहर की गंदगी वहां होती थी, और उनका विश्वास था कि वो आदमी की गंध में जो शायद छोटी तक थी खड़ा था, और वो कहता है प्रभु में सदा आनंदित रहो। मैं फिर कहता हूँ आनंदित रहो। इसका मतलब ऐसा कुछ है जो हमें अपने वश में करना है। हम जो इक्कीसवीं सदी में है बहुत बार चूक जाते हैं क्योंकि हम सुविधाओं का लाभ नहीं लेते। आमीन। तो लंबे अरसे तक वैसी ही रही मैं।
<laughs> जितना ज़्यादा आप वैसे जीते हो उतना ही ज़्यादा सीख आपको मिलती है। आप शुरू के व्यतीत करते हैं, कम से कम मैंने किया, मैंने आपके लिए कुछ कह नहीं सकती आपको क्या कहना चाहिए, मगर मैंने शुरू के चालीस साल गवाए सच में पागल जैसे, और उसमें भी ज़्यादातर साठ में ईसाई थी, मगर फिर भी मुझे मालूम नहीं था कैसे जीने का। सिर्फ चर्च जाना और लौटकर घर आना, चर्च जाना और घर लौटकर आना, इससे आपकी जीवन शैली नहीं बदलती। आपको आपके जीवन शैली को परमेश्वर के वचनों द्वारा नियंत्रित होने के लिए इजाज़त देनी चाहिए। सत्य हमारे पास आएगा अभ्यास करने द्वारा, और जब हम ये सच को अपने शब्दों पर, अपने जीवन पर लागू करते हैं तो बातें अपने आप बदलने लगती हैं। एक ही चीज़ है जो मैंने ज़्यादातर की नहीं, वो है कभी भी चीज़ का आनंद उठाना। यानी कि मैं अच्छी माता थी, मैंने जानबूझकर बच्चों के साथ आनंद नहीं उठाया। वो इसलिए नहीं कि मैं बच्चों से बहुत प्यार करती थी, मगर मेरी समझ में नहीं आता देर तक काम करना कैसे बंद करूं और बच्चों के साथ खुश हो जाऊं। हर चीज़ को संभालने में मैं इतनी व्यस्त थी, और आप में से कुछ कुछ जानते हैं, जैसे आप समझते हैं अचूक रीति से मैं किसके बारे में, मुझे लगता है कि ये थोड़ा सा भीषण लगता है कहने के लिए कि मैंने आनंद नहीं लिया, मतलब बर्दाश्त ये करने के लिए उचित मार्ग नहीं होता। इसका मतलब ये तो आनंद लूटा, मगर देव के जैसा नहीं, मगर मतलब है कि देव समय निकालकर उनके साथ खेलते थे और मैं उनकी व्यवस्था लगाती थी। देखिए मैंने काम किया। मैं एक ऐसी व्यक्ति जो कुछ भी काम करती थी और बाकी के बचे हुए सिर्फ समय काटते और खेल में ही समय गवा देते, पर मैं काम करती थी। आज मुझे यहाँ ऐसी सिस्टर्स दिखाई पड़ रही हैं, पर देखो मैं मेरी खुशी लुटा सकती थी, मगर मैं काम के अलावा कुछ ना करती। मेरा मार्ग संतुलन से परे था, मार्ग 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 और पेचीदा होता गया। परमेश्वर सच में वास्तविकता में चाहता है कि मैं बिल्कुल बिल्कुल हर चीज का आनंद ले लूं जो मैंने की है और जो सच में परमेश्वर की इच्छा है कि हमें केवल काम पे जाना नहीं है बल्कि उसका लुत्फ उठाना है। हमें सिर्फ मकान नहीं चाहिए, हमें उसका लुत्फ उठाना है। बाइबल कहती है, ये जरा भारी हो गया। अच्छा, क्या हम जानते हैं कि हम कहाँ हैं? हम में से ज्यादातर लोग बहुत व्यस्त रहते हैं। हम चाहते हैं कि वो रुक जाए और कोशिश करें वो मिलाने की साथ आनंद की। सही है, तो आइए हम वचन देखते हैं, यूहन्ना दस दस।
जीवन का आनंद लूटना मेरे लिए काफी महत्वपूर्ण है, इसलिए मैंने कार्यक्षमता नाम जीवन का आनंद लूटो प्रतिदिन रखा है और मैं चाहती हूं कि आप रोजाना अपने जीवन का आनंद लें। सामान्य सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार, फिर से सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार। परमेश्वर की इच्छा आपके लिए है आनंद उठाना। आप में से कितने कह सकते हैं कि आप अपने जीवन का आनंद उठाते हैं? सचमुच अपने जीवन का आनंद उठाएं। ठीक, मुझे जरा देखना है कि मेरे पास जबान है या नहीं। यूहन्ना दस दस, चोर जो है दुष्ट शैतान लूसीफर, झूठा खूनी, केवल चोरी करने और घात करने और नष्ट करने को आता है। अब मैं एक पल के लिए रुकना चाहूंगी और आपको थोड़ा सा शैतान के ऊपर साफ रीति से पाठ देना चाहती हूँ। मैं चर्च जाती थी शायद सात आठ नौ शायद दस साल भी हर हफ्ते। पता नहीं था कि शैतान सचमुच था। मुझे लगता था वो था केवल कहीं, वो केवल हैलोवीन पात्र है, पांच के साथ घास काटने का औजार और लाल रंग का ड्रेस और एक मुंह। चर्च में कई साल जाते हुए भी आप कैसे कभी सुनते नहीं शैतान के विषय में, जो आपका सबसे बड़ा दुश्मन है। लोगों को शैतान के विषय में बात करना अच्छा नहीं लगता, मुझे भी खास तौर से उसके विषय में बात करना अच्छा नहीं लगता, पर मुझे उसे अपना समय देना पसंद नहीं है। पर मैं विश्वास करती हूँ कि हमें लोगों को करने की आवश्यकता है कि वो जिंदा है और इस पृथ्वी पर ही है, और हमारा सिर्फ शैतान से ही प्रभाव नहीं होना चाहिए, बल्कि हमारा कई अधिक संख्याओं में प्रभाव पाने वाले शैतान है। मुझे पता नहीं शैतान कितने परमेश्वर और स्वर्गदूत अपनी ओर से हैं। शैतान और दुष्ट आत्माएं हमारे विरुद्ध हैं। वो झूठा है, वरन झूठ का पिता है, उसमें कोई सच्चाई नहीं है। वो अपने मन को झूठ कहता है, गलत कल्पनाएं मन में डालता है, दोषी ठहराता है, कोशिश करता है सदैव अपराधी महसूस होने की। किसी के द्वारा भी काम करवा लेगा जो कोई उसके काम के लायक होगा, जो परमेश्वर में बढ़ने की कोशिश में होगा, वैसे भी हो। आमीन। हमें शत्रु के बारे में शिक्षित होना जरूरी है। हमें निश्चित करना है कि दृढ़तापूर्वक हम शैतान के खिलाफ रहेंगे, दृढ़तापूर्वक उसके विरुद्ध रहेंगे। यदि हम अपने शत्रु शैतान के बारे में निष्क्रिय रहेंगे तो मैं कहती हूं कि हम बहुत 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 गहरे संकट में हो सकते हैं। आज मैं शैतान के बारे में संदेश देने नहीं आई, मगर मैं चाहती हूं कि आप समझें कि जब कहा गया है शैतान आता है किसी और काम के लिए नहीं, परंतु केवल चोरी करने, घात करने और नष्ट करने को आता है। मतलब शैतान के पास योजना है तुम्हारा जीवन नष्ट करने की। मगर मैंने आज की सभा शुरू करने के पहले ही आपसे कहा था, संदेश की शुरुआत के पहले, कि बाइबल के अनुसार यूहन्ना चार चार, तुमने विरोधी के दलालों को हराया है, उन पर विजय पाई है काफी पहले से ही, क्योंकि तुम में जो बसता है वो ज्यादा महान है उससे जो दुनिया में है। पर यह आपको मालूम होना चाहिए और आपको इसे इस्तेमाल करना है अधिकार पूर्वक। लूका दस उन्नीस कहता है, देखो मैंने तुम्हारे अधिकार दिए हैं, शायद मैंने दिया है, मैं दूंगा, मुझे आशा है, ऐसा नहीं कि कुछ लोगों को ही, देखो मैंने दे दिया है रौंदने का अधिकार, इस आक्रामक जियापस का अधिकार है, सांपों और बिच्छुओं पर और शत्रु की सारी सामर्थ्य पर अधिकार दिया है और किसी वस्तु से तुम्हें कुछ हानि न होगी। आपके पास अधिकार है, पर आपको उसका इस्तेमाल करना है। मगर मैं आया हूं, Yesu कहता है, यह वो संदेश है, मगर मैं आया हूं, बाइबल कहती है, शैतान के कार्यों को नष्ट करने के लिए ही परमेश्वर का पुत्र प्रकट हुआ। विस्तारित के अनुसार शैतान के कामों को नाश करने, समाप्त करने और नष्ट करने Yesu आया है, बंदियों को मुक्त करने, जेल के दरवाजों को खोलने, टूटे दिलों को चंगा करने हेतु। आप बंधन में आए होंगे, मगर सारी जिंदगी आपको बंधन में रहने की आवश्यकता नहीं है, बिल्कुल भी नहीं। जरा मेरी सुनो, यदि आप पीड़ित हैं, आपके साथ गैर व्यवहार हुआ है, जरूरी नहीं कि आप सारी जिंदगी उसी के ऊपर उठने की कोशिश में लगे रहें। आपने परमेश्वर का वचन सीखा है, आप परमेश्वर के वचन पर विश्वास करते हो, आपको परमेश्वर का प्यारा वचन है, आपको पवित्र आत्मा की सामर्थ्य मिली, आप भूतकाल को पीछे छोड़ परमेश्वर आपके लिए जो बढ़िया जीवन रखते हैं उस पर ध्यान दें। आमीन। चोर आता है केवल चोरी करने, घात करने और नष्ट करने को, मगर मैं इसलिए आया कि वो, जरा गौर करना, जीवन पाए। आहो, वुहू।
और बहुतायत से पाए, परिपूर्णता से उड़ेलने तक। परमेश्वर चाहता है कि हम इतने आनंदी और खुश रहे कि दूसरे लोग जो हमारे पास है बुरी तरीके से वो चाहेंगे। इसीलिए सभी खट्टे चेहरे वाले दुखी और अविचारी ईसाइयों के लिए कुछ करना चाहिए। हमें तो नमक और प्रकाशित रहना है। ओह, क्रूस के आधार पर हमें शत्रु के विरुद्ध आने की जरूरत है। वचन, नाम और लहू के द्वारा हम उसे संदेशा दे सकते हैं। अभी इसके आगे तुम हमारा आनंद चुरा नहीं सकते, बिल्कुल नहीं। सिर्फ हम ही आनंद प्राप्त नहीं करेंगे, मगर हम आदत डालेंगे कि अन्य लोग भी धार्मिकता में आनंदित रहें, आनंदित। यूहन्ना पंद्रह ग्यारह कहता है, वास्तविकता में पूरा पंद्रहवां अध्याय सदा मसीह में होने के बारे में कहता है। और फिर यूहन्ना पंद्रह ग्यारह में बाइबल कहती है, मैंने तुम्हें ये बातें तुमसे इसलिए कही हैं कि मेरा आनंद और खुशी तुम में बनी रहे। अब Yesu कहता है कि उसका आनंद और खूबी हमें बनी रहे। मुझे पता नहीं वो कितना खुश है, मगर बहुत खुश। और मैं भी आनंदित हो सकती हूँ उसमें ये भारी आनंद को लेकर, और आपका ये आनंद और खुशी परिपूर्ण संपूर्ण रीति से उड़ेला जाए। मैं चाहती हूँ कि ये शब्द हो यहाँ पर, विपुल, उड़ेलने वाला, परिपूर्ण। सिर्फ इतना थोड़ा सा, इतना ही, ऐसा नहीं दिन भर के लिए प्राप्त करना और फिर दिखाना कि कर दिया। यदि आप सवेरे उठ सकते हो, और मुझे याद है पहली बार मैं नींद में से सवेरे उठकर कह सकी थी मैं अपनी जिंदगी से प्यार करती हूँ। और मुझे बहुत साल हो गए यहाँ तक पहुंचने के लिए, और मैं अपनी जिंदगी से प्यार नहीं करती हूँ क्योंकि मैं टीवी प्रचारक Joyce Meyer हूँ। चूंकि मेरे जीवन में हर चीज अचूक होती है, मेरे जीवन का उतना ही हिस्सा आपको मालूम होता है जितना कि मैं कहती हूँ और जो आप वहां से देख सकते हो। मगर मेरे जीवन में घटनाएं घटती रहती हैं, जैसे कि आपके साथ होता है। उनके साथ मेरा ध्यान नहीं होता, ना मैं परवाह करती हूँ। मगर मैंने निश्चय किया है शायद बीस साल पहले कि जैसा भी हो मैं सीखूंगी जीवन में आनंद से कैसे रहना है। और ये एक युद्ध जैसा था क्योंकि इसकी मुझे आदत नहीं थी। ये एक लंबी कहानी है, मुझे करना था। कभी कभी आपको शुरुआत करनी होती है आपकी इच्छा अनुसार, जैसे कि मुझे मेरे जीवन का आनंद उठाना है। तो अब मैं एक तरफ से वापस पीछे जाकर इन चीज़ों को देखती हूँ और ढूंढने की कोशिश करती हूँ क्यों मैं अपनी ज़िंदगी में आनंद नहीं उठा सकती थी। कारण यह कि मैं अपने आप ये नहीं कह सकती थी जाओ घर जाकर जीवन आनंद से जियो, मगर ऐसा कुछ है जो बदला नहीं था, व्यवस्था नहीं थी, कुछ बातों के प्रति रवैया नहीं बदला था। तो एक प्रकार से आप शैतान को लड़ाई की तैयारी के लिए आनंद चुराने का मौका देते हैं। इस मुद्दे को मैं अलग अलग दृष्टि से देखती हूँ। फिर घर जाकर आप अपना गृह पाठ कर सकते हैं, मगर इस हफ्ते मेरी ये इच्छा थी कि आप में ये जागृति लाऊं ताकि आप अपने जीवन के हर पल का आनंद लुटा सके। मेरा ये मतलब नहीं कि हर एक व्यक्ति जो आपके रास्ते में आए उसे आपको आनंदित करना है या हर परिचित व्यक्ति को आप आनंदित रखें। मैं बात कर रही हूँ आपके करीबी लोगों को आनंदित रखें, परिवार के लोगों को आनंदित रखें। और वो उसको इसलिए जैसा है वैसा ले जाऊंगी क्योंकि वो अकेला है और वो तंग आ गए हैं अपने अकेलेपन से। <laughs> दूसरों की खामियां ढूंढना बंद कर देने की जरूरत है और सोचो हम कितने आशीषित हैं। आनंद करो उसी में जो अपने पास है, अच्छा ढूंढो। तो Yesu ने कहा ये बातें मैंने आपको कही है और जो बातें कह गई हैं उसमें है अपने में बने रहो, बने रहो, बने रहो, बने रहो, बने रहो। आप अपने लिए चुन सकते हो। यूहन्ना पंद्रह की शुरुआत। वचन में बने रहो का क्या मतलब है? इसका मतलब है जीना, रखना और दृढ़ रहना। तो यकीनन हम सीखते हैं जीने के लिए इतना और टिकने के लिए इतना बने रहना। वो कहता है आपका आनंद भरपूर होगा। इसका मतलब प्रथम क्रमांक पे होने की जरूरत है। Yesu दुल्हन को देख रहा है, शादी करने की उसकी तमन्ना है। हर रविवार की पैंतालीस मिनटों का साथ उसे नहीं चाहिए। चलिए भी मैं चढ़ जाती हूँ, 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 हाँ मैं चढ़ जाती हूँ। अगर परमेश्वर के रिश्ते में इतना काफी नहीं है, वो उन्हें दुखी करता है, बहुत ही दुखी। आमीन। आप चर्च हैं, वो आप में रहता है। हाँ, चर्च जाओ, दूसरे विश्वासियों के साथ संगति रखो, स्थानीय कार्यकारी के सदस्य बनो, मगर आपके पूरे ईसाई अनुभव को वहां खत्म मत करो। आपको आपके ईसाईपन की शुरुआत और समाप्ति चर्च की इमारतों में ही रविवार को ही नहीं करनी चाहिए। जो आप पाते हो उसे बाहर दुनिया में लेकर आओ और लोगों को बताओ कि आपने अंदर क्या सीखा है और एक ईसाई की तरह बर्ताव करना सीखो।
परमेश्वर का राज्य पवित्र आत्मा में धार्मिकता, शांति और आनंद है। Yesu ने कहा, आनंद करो जब दुनिया में आपको सताया जाएगा, मैंने दुनिया पर विजय पाई है। संपूर्ण बाइबल, सारे लिखे हुए पत्र, वो सारे लोग जिन्होंने ये बाइबल लिखी, पवित्र आत्मा के मार्गदर्शन से बार बार यही कहते रहे हैं कि आपका आनंद सुरक्षित रहे। किसी भी परिस्थिति में आप जा रहे हो, आपको आनंद रखना है, क्योंकि उससे गुजरने के लिए वही आपकी ताकत है। हंसने का कारण ढूंढिए, चुटकुले की किताब पढ़िए, आपके हंसी मजाक करने वाले दोस्तों के साथ रहिए, कुछ तो करिए जिससे कि आपको यकीन हो जाए कि आप हताश, निराश, उदास, लटके हुए, खट्टे नहीं हो जाएंगे, क्योंकि आप दुखी बन जाते हो और इससे आपके आसपास के लोग भी दुखी हो जाते हैं, मगर और किसी के अलावा आप ज्यादा दुखी होते हो। यूहन्ना सोलह चौबीस मेरा बहुत प्यारा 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 ये वचन है। मांगो तो पाओगे ताकि तुम्हारा आनंद पूरा हो जाए। ये वचन किसी व्यस्त व्यक्ति के लिए भी हो सकता है जो हमेशा इस कोशिश में रहते हैं कि वो खुद कुछ करते रहे, साथ ही दुनिया को नियंत्रण में रखने वाले सभी। चलिए अब मांगो तो पाओगे, ताकि मांगो तो पाओगे ताकि तुम्हारा आनंद पूरा हो जाए। मैं आपको एक उदाहरण देना चाहती हूँ योग्य और अयोग्य प्रकार के जीवन जीने का। मैं एक विशिष्ट प्रकार की व्यक्ति हूँ। यदि मैं सोचती हूँ आपको कोई काम करना है तो आप नहीं करते हैं, तो उसके करने के लिए मैं आपको कहूँगी, यदि मैं उसे करने के बारे में आपसे कहूँगी तो मैं पूरे तरीके से गुस्सा हो जाऊंगी आपके काम न करने से। इसे कहते हैं भावनात्मक चालाकी। और यदि मैं चाहूंगी डेव कुछ करे और वो नहीं करता है तो उसके काम को ना करने की वजह से मैं दुखी हो जाऊंगी। मगर ज्यादातर लोगों के साथ जितना ज्यादा आप उनको समझाने की कोशिश करेंगे उतने ही ज्यादा वो अकड़ दिखाएंगे, क्योंकि ज्यादातर लोगों को किसी के वश में रहना अच्छा नहीं लगता। और मुझे उसे समझाने के समय पर महसूस हुआ कि उसे ये करने की कोई आवश्यकता नहीं है। ठीक है, परमेश्वर उन सभी का उत्तर देते हैं, मांगो तो पाओगे <laughs> ताकि तुम्हारा आनंद पूरा हो जाए। अब इसकी दूसरी बाजू ये है, मैं भी गलत हो सकती हूँ, ऐसा आप नम्रतापूर्वक सोच सकते हैं, इसलिए परमेश्वर में सही हूं। यदि वो सही नहीं है, जो सही नहीं है उसे वो करेंगे नहीं, तो ये मेरी समस्या नहीं है, वो आपकी समस्या है, आप ही उसे ठीक कर सकते हैं। चलिए भी मैं आपसे ये कह रही हूं, परमेश्वर चाहता है कि आप अपने जीवन का हर एक दिन खुशी से बिताएं और कभी-कभी आपको जरूरत होती है ये सीखने की कि कृपया इस शिक्षा का लाभ उठाएं, इससे जीवन बदल सकता है।
Joyce Meyer Ministries में आप हमारे लिए कितने अहम हैं, इसका आपको अंदाजा नहीं। हम आपके आभारी हैं और हम धन्यवाद करते हैं अपने सब मित्रों और सहयोगियों का कि उन्होंने इस विश्वव्यापी सेवकाई को संभव बनाया। मिलकर हम भूखों को खिला रहे हैं, गरीबों को पहना रहे हैं और कई देशों में सुसमाचार पहुंचा रहे हैं। कृपया हमसे संपर्क करें या विजिट करें J M M India dot O R G पर। आज ही अपनी प्रार्थना के अनुरोध बताने के लिए, हमारे साधनों के बारे में और जानकारी और Joyce की सभाओं का शेड्यूल जानने के लिए और हमारे सहयोगी बन जाएं दुनिया भर में मसीह का प्रेम बांटने के लिए।
ये कार्यक्रम Joyce Meyer Ministries के मित्रों और पार्टनर्स द्वारा प्रायोजित है।